Hello friends, success point Kota channel में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी साहित्य के इतिहास में आदिकाल को कवर करेंगे। हमारी प्लेलिस्ट में सक्सेस पॉइंट की जो चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट में हमारी फाइव क्लासेस आई है। उसमें हमने हिंदी साहित्य लेखन, हिंदी साहित्य के ग्रंथ और ग्रंथकार, इन सब की क्लासेस डाल रखी हैं। उसमें आप जा कर के विजिट करके देखिएगा, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। और जो हम ये सारा कंटेंट ले रहे हैं, विषय वस्तु, ये हमारी दृष्टि की बुक से है। लेकिन स्टूडेंट्स, दृष्टि की बुक से जो आज हमने कंटेंट लिया है आदिकाल, ये सिर्फ ना दृष्टि की बुक से है, ये सरस्वती पांडे जी की बुक से भी महत्वपूर्ण पॉइंट्स हमने कवर करे हैं इसके अंतर्गत। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के की जो मूल पुस्तक है, मूल टेक्स्ट की बुक है, उसमें से भी हमने इसमें पॉइंट्स कवर करे हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये कंटेंट। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आदिकाल, इससे पहले हमने पद्धतियाँ पढ़ी, पद्धतियों के बाद हमने ग्रंथ और ग्रंथकार पढ़े। स्टूडेंट्स, ये कंटेंट यूजीसी नेट के लिए सफिशिएंट है लिटरेचर पोर्शन के लिए। आप इसको कंप्लीट पूरी क्लास लीजिए। और जो लास्ट मेरी क्लास थी काल विभाजन, उसमें से शुक्ल जी का, गणपति चंद्र गुप्त जी का, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, मिश्र बंधु का, चारण ग्रियर्सन, इनके जो सॉरी ग्रियर्सन के द्वारा वर्गीकरण है, इनके जो वर्गीकरण इन्होंने काल विभाजन नामकरण दिया है, इन्हें भी याद करिएगा। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं आदिकाल। ये पूर्व पीठिका मतलब भूमिका जो हमने आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा जो आदिकाल के संदर्भ में उन्होंने दी है, उन उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। चलिए कवर करें आगे। स्टूडेंट, साहित्य से संबंधित कोई भी प्रश्न हो, आपको कोई समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, हम उसका निश्चित रूप से उत्तर देंगे। चलिए आदिकाल, आदिकाल के मुख्य कथन है प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था। प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना गया है। हमारी भाषा संबंधित एक भाषा विज्ञान संबंधित भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें भी हमने क्लासेस पढ़ाई हैं। आपने देखा उसके अंतर्गत हमने ये पढ़ा था कि सबसे पहले संस्कृत भाषा आई, संस्कृत में वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत को पढ़ा हमने, फिर उसके बाद पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। ठीक है ना, मध्यकालीन आर्य भाषा के अंतर्गत हमने पाली, प्राकृत और अपभ्रंश पढ़ा। तो यहाँ पर उसी बात को स्पष्ट करते हुए कहा गया है कि प्राकृत मध्यकालीन में कौन सी थी? पहली पाली, जिसको प्रथम प्राकृत, फिर दूसरी द्वितीय प्राकृत, ठीक है, प्राकृत, और अंतिम अपभ्रंश अवस्था कौन सी थी? अपभ्रंश भाषा, ठीक है ना। तो अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही से ही क्या निकली है? अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ है, विकास हुआ है, उद्भव हुआ है, ठीक है, माना जा सकता है। ये किसने कहा? शुक्ल जी ने, ठीक है। ये शुक्ल जी के जो मूल टेक्स्ट है हिंदी साहित्य का इतिहास, उसमें से ही ये कथन दिए गए हैं और यही कथन आपको सरस्वती पांडे जी की बुक में, बुक में भी मिलेंगे और यही कथन आपको दृष्टि द विजन करके बुक में भी मिलेंगे। तो ये महत्वपूर्ण है और ये कोड जो है, ये कोटेशंस जो हैं आपको एकदम इसी तरीके से माइंड में सेट करने हैं, ठीक है, कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था, प्राकृत की, प्राकृत से जो निकली अंतिम अपभ्रंश अवस्था, प्राकृत के बाद क्या आई? पहले, पहले क्या थी स्टूडेंट्स, आपने वो वाली क्लास जरूर देखिएगा, उसमें आपको बहुत अच्छे तरीके से हमने जो भाषा विज्ञान पढ़ रहे हैं, ठीक है, पहले संस्कृत, ठीक है, संस्कृत में हमने वैदिक और लौकिक पढ़ा, संस्कृत के बाद मध्य में पाली, ये तो प्राचीन आर्य भाषा थी, ठीक है, फिर पाली, प्राकृत और अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद फिर अंतिम अपभ्रंश जो किसकी, अपभ्रंश की, अपभ्रंश की अवस्था में भी हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ। कौन सी? अंतिम अपभ्रंश, क्योंकि इसके बाद अपभ्रंश के बाद अवहट्ट आई, ठीक है, अवहट्ट आई, पुरानी हिंदी, फिर धीरे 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 इसका परिवर्तित रूप जो स्पष्ट होता गया वो हिंदी साहित्य का आविर्भाव हुआ, हिंदी आई। नेक्स्ट पॉइंट देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट है हिंदी साहित्य का आदिकाल संवत 1050। शुक्ल जी ने क्या कहा है, आदिकाल का जो विकास बताया है वीरगाथात्मक काल का, कि 1050 से लेकर 1375 तक महत्वपूर्ण है, फिक्स अपने दिमाग में रखिएगा। संवत 1050 से संवत 1375 तक, अर्थात महाराजा भोज के समय से लेके हम्मीर देव के समय के कुछ पीछे तक माना जाता है। कौन? महाराजा भोज, महाराजा भोज हुए थे, उनके समय से लेकर, उनके टाइम पीरियड, उनके शासन से लेकर के हम्मीर देव, हम्मीर देव, राजा हम्मीर देव के समय के कुछ पीछे तक माना जाता है। मतलब हिंदी साहित्य का इतिहास कब से माना जाता है? जब महाराजा भोज के समय से लेकर हम्मीर देव के समय के भी पीछे तक माना जाता है, ठीक है। और इन्होंने टाइम पीरियड क्या दिया आदिकाल का, 1050 से लेकर संवत 1050 से लेकर संवत 1375 तक। क्लियर? ठीक है। अगर क्लास आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा स्टूडेंट, ठीक है। मजे मजे से हम पढ़ेंगे। अम, अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए पढ़ेंगे, लेकिन ठीक है ना, टेंशन में आकर नहीं, मजे से पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? मजे से। चलिए आगे देखिए, राजाश्रित कवि। राजाश्रित कवि मतलब जो राजा के आश्रय में कवि थे, चारण, जिस प्रकार चारण कवि थे, जो राजा के आश्रित कवि थे, जिस प्रकार नीति, श्रृंगार आदि के फुटकल दोहे राजसभाओं में सुनाए करते थे। अब नीति मतलब धर्मशास्त्र के अनुसार, इनके अनुसार श्रृंगार से संबंधित जो दोहे सभाओं में सुनाया करते थे। अब यहाँ पर फुटकल शब्द, फुटकल मतलब छोटे छोटे, छोटे छोटे दोहे बना करके, छोटी छोटी कविताएँ बना करके, छोटे छोटे रूप में फुटकल जो आसानी से, सरलता से उनके मुख से निकल जाती थी, ठीक है, राजाओं राजसभाओं में सुनाया करते थे छोटे छोटे दोहों को, दोहे के रूप में, ठीक है। नीति के बताए जाते थे, श्रृंगार के फुटकल दोहे राजसभाओं में सुनाए जाते थे, राजाओं के समक्ष सुनाए जाते थे। उसी प्रकार अपने आश्रयदाता राजाओं के, जैसे चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो का की रचना करी, उन्होंने क्या करा, आश्रय में रहते थे चंद्रबरदाई, आश्रयदाता राजाओं के पराक्रम, चरित्रों या गाथाओं का वर्णन भी किया करते थे, ठीक है ना। पृथ्वी, जैसे रासो ग्रंथ थे, इनमें क्या था, जैसे पृथ्वीराज रासो ग्रंथ लिखा गया चंद्रबरदाई द्वारा, तो उसमें अपने आश्रयदाता जिनके समक्ष वो आश्रय कर रहे हैं, मतलब पृथ्वीराज के टाइम पीरियड को उन्होंने अपने पराक्रम में उनके चरित्र, उनकी गाथाओं का वर्णन उस साहित्य के अंतर्गत किया। यही प्रबंध परंपरा रासो के नाम से पाई जाती है। और यही मैंने बताया आपको कि यही प्रबंध परा सिस्टम से, प्रबंध से, ठीक है, परंपरा रासो के नाम से पाई जाती है। रासो के नाम से हमें पता पड़ता है। जो हम रासो साहित्य पढ़ते हैं, हमीर देव, शार गंधर्व का, खुमार रासो, दल, ये नरसिंह द्वार, ये सारे जितने भी हम रासो साहित्य पढ़ते हैं, पृथ्वीराज रासो, दलपत विजय, ठीक है, ये सब क्या है, प्रबंध रासो है। और हम जब रासो साहित्य पढ़ेंगे, सिद्ध, नाथ, जैन साहित्य के बाद जब हम रासो साहित्य पढ़ेंगे, तब हम इसमें बताएँगे किस प्रकार से वो राजा की, राजा के चरित्रों की, उनकी गाथाओं का, उनके युद्धों का, उनके पराक्रमों का वर्णन अपने साहित्य के अंतर्गत करते थे, ठीक है, जिसे लक्ष्य करके इस काल को हमने वीर गाथा काल कहा। मतलब शुक्ल जी ने, शुक्ल जी ने इस काल को वीर गाथा काल कहा, ठीक है ना। क्योंकि आपने देखा जब शुक्ल जी की आप मूल टेक्स्ट की बुक उठाएँगे, पढ़ेंगे, नहीं तो दृष्टि के स्टार्टिंग के पेजों में भी बताया गया है कि जो उन्होंने आदिकाल का विभाजन किया है, उससे पहले उन्होंने आदि सामान्य परिचय, आदिकाल और फिर देश काल इस तरीके से बांटा है, ठीक है ना। इस लक्ष्य को करके इस काल को हमने वीर गाथा काल कहा, ठीक है। आगे देखिए, अब देखिए किस प्रकार की रचनाएँ होती हैं। एक मुक्तक होती है, अब प्रबंध में खंड काव्य आता है और महाकाव्य आता है। जो पृथ्वीराज रासो के द्वारा 69 सर्ग समय दिए गए हैं, ठीक है, वो इस प्रबंध काव्य के आधार पर है। और एक होता है चंपू काव्य, जो गद्य में भी और पद्य में भी दोनों का मिश्रित रूप होता है। आगे देखिए, देखिए अपभ्रंश नाम पहले पहल, ये सारे आपको जो ये वाक्य मिल रहे हैं, ये सारे आपको आचार्य शुक्ल जी की किताब के अंदर से ही मिलेंगे, ठीक है। और यही as it is Saraswati Pandey ji की बुक में भी रखे गए हैं, दृष्टि की बुक में भी रखे गए हैं। आगे देखिए इन्होंने कहा है, एक मिनट, आगे देखिए, अपभ्रंश नाम पहले पहल, अपभ्रंश का नाम सबसे पहले पहल किसमें रखा गया? पहले पहल वल्लभी के राजा दार धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है। किसके शिलालेख में मिलता है? वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के। इंपॉर्टेंट फैक्ट स्टूडेंट, ये ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपको हिंदी साहित्य को सुदृढ़ बनाने में महत्वपूर्ण कारगर हैं, सिद्ध होते हैं और ये आपको याद रखने ही हैं। अपभ्रंश नाम पहले पहल वल्लभी के राजा, सबसे पहले अपभ्रंश का नाम हमें कहाँ पे मिला? वल्लभी के राजा दारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता गुहसेन, जिसका विक्रमी संवत बताया 650 के पहले, को संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा है। ये कोटेशन डायरेक्ट आ जाए, ये कहाँ से लिया गया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की हिंदी साहित्य की पुस्तक से लिया गया है। अपभ्रंश का नाम, अपभ्रंश का सबसे पहले नाम हमें कहाँ मिलता है? पहले पहल वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता गुहसेन को संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा। ठीक है, किसका कहा? संस्कृत का, प्राकृत का और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा। किसको? गुहसेन को। कौन था ये? पिता थे किसके? वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के। और यहाँ पर सबसे पहले किसका पता पड़ता है? अपभ्रंश नाम पहले पहल वल्लभी के राजा के शिलालेख में, धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है। नेक्स्ट देखिए पॉइंट, सिद्धों की उद्ग्रत रचनाओं की भाषा देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है। सिद्धों की जो रचनाएँ हैं, अभी हम आदिकाल पढ़ेंगे, आदिकाल पढ़ रहे हैं, आदिकाल के अंतर्गत हम सिद्ध जे, सिद्ध नाथ ये सब पढ़ेंगे। जो सिद्ध साहित्य है, जो सिद्धों की रचना है ना, वो कौन सी रचना है? वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है स्टूडेंट, सिद्धों ने कौन सी भाषा को अपनाया? देश भाषा मिश्रित।
जो उस टाइम की देश की भाषा थी उसमें मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी की काव्य भाषा है। कौन सी भाषा है? सिद्धों की उद्गत रचनाओं को की भाषा देवभाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी। मिश्रित अपभ्रंश का मतलब पुराना बिगड़ा हुआ रूप, ठीक है। तो देश भाषा मिश्रित, देश की जो उस टाइम की टाइम पीरियड की जो भाषा थी, उस समय की भाषा थी, और अपभ्रंश को मिश्रित देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश का प्रयोग किया या पुरानी हिंदी। फिर धीरे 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 आते आते हिंदी, आधुनिक हिंदी, आधुनिक आर्य भाषा में हिंदी का एक परिष्कृत नया रूप, मानक रूप निकल कर आया, ठीक है, खड़ी बोली ये सब। नेक्स्ट पॉइंट पढ़िए स्टूडेंट। स्टूडेंट अगर स्पीड हो रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि मैम आप बहुत ज़्यादा स्पीड में पढ़ा रहे हैं, या अगर स्लो है तो आप ये भी बता दीजिएगा मैम आप बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ाइए, हम उस तरीके से आपको कंटेंट प्रोवाइड कराएंगे। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि हम लिटरेचर को स्टार्टिंग से बहुत बारीकी से पढ़ते हुए चले, ना केवल नेट जे आर एफ, हम assistantprofessor के लिए भी ये कवर कर रहे हैं, और किसके लिए टीजीटी पीजीटी हिंदी में जितना भी कंटेंट आता है आपके लिटरेचर बाहर नहीं जाए, इसलिए हमने इसमें आदि, अ, हिंदी साहित्य का इतिहास, सरस्वती पांडे जी की बुक और कौन सी दृष्टि the vision करके बुक को भी प्रयोग कर रहे हैं अपने कंटेंट में। और आने आगे जो मैं आधुनिक हिंदी आधुनिक इतिहास पढ़ाऊंगी, ठीक है, आधुनिक साहित्य पढ़ाऊंगी, आधुनिक काल की रचनाएं, उसमें हम आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास जो बच्चन सिंह के हैं उनके पॉइंट्स को भी कवर करते चलेंगे, क्योंकि उस बुक से आधुनिकता से संबंधित आधुनिक काल का पुट ज़्यादा आता है, हमें ज़्यादा वहां से कंटेंट मिलता है। किसके? बच्चन सिंह की बुक आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है। चलिए आगे हम यहाँ पर पढ़ते हैं पुरानी हिंदी की व्यापक काव्य भाषा का ढांचा शौरसेनी प्रसूत अपभ्रंश अर्थात ब्रज और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी का था। जो पुरानी हिंदी थी ना, अभी हमने पढ़ा ये सिद्धों ने पुरानी हिंदी का प्रयोग किया, तो इस पुरानी हिंदी की व्यापक काव्य भाषा, इस पुरा के सिंपल कहने का मतलब है जो ये पुरानी हिंदी थी ना, उसमें जो काव्य काव्य की भाषा थी, मतलब जो ग्रंथ लिखे जाते थे वो कौन से थे? शौरसेनी प्रसूत अपभ्रंश। शौरसेनी से अपभ्रंश निकली, ये हमने भाषा विज्ञान में पढ़ा है। शौरसेनी से जब अपभ्रंश निकली, अर्थात अप, अर्थात मतलब कहने का तात्पर्य है ब्रज और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी का था। कौन सी भाषा का? ब्रज और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी का था, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों की आध्यात्मिकता संकेत बताया, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी, ठीक है, विद्यापति ने जो पद दिए हैं उनके आधार पर भी बताया कि आध्यात्मिकता के रंग, ये शुक्ल जी का ही कोटेशन है, उनकी बुक का ही, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया, जैसे जयदेव द्वारा लिखित गीत गोविंद की पुस्तक है, उनको भी उन्होंने कईयों ने आध्यात्मिक तरीके से बताया, वैसे ही विद्यापति ने जो पद दिए हैं कीर्तिलता कीर्ति पताका में, उसमें भी उन्होंने ये कहा कि आध्यात्मिकता का पुट बता दिया। चलिए स्टूडेंट्स, ये जो टेबल है ये बहुत महत्वपूर्ण है और इस टेबल को बढ़िया तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, आप सोचते होंगे मैम तो कुछ ज़्यादा ही मजाक से पढ़ाती है। बेटा इसलिए मजाक से पढ़ाती हूँ क्योंकि मैं ये मानती हूँ शिक्षा मज़े से करनी चाहिए, आनंद के साथ, आनंदानुभूति की प्राप्ति हो तभी तो वो शिक्षा शिक्षा है, है ना। चलिए, आदिकाल का नामकरण, ठीक है, और इनको देने वाले, इनका नाम किन्होंने रखा, तो चारण काल जॉर्ज ग्रियर्सन, एफ ई के। तो आप ध्यान रखिएगा, चारण काल जॉर्ज ग्रियर्सन, चरण जॉर्ज के हैं, चरण किसके हैं, जॉर्ज के हैं, तो चारण काल जॉर्ज ग्रियर्सन, ठीक है। एफ ई के भी ध्यान रखिए, वैसे महत्वपूर्ण जॉर्ज ग्रियर्सन है। प्रारंभिक काल मिश्र बंधु, प्रारंभिक काल मिश्र बंधु, प्रारंभ में मिश्री खाइए, कोई मीठा काम करते हैं तो प्रारंभ में हम मिश्री खाते हैं ना, तो बस प्रारंभिक मिश्र बंधु। और किनका नाम याद रखते हैं, गणपति जी का, जय गणपति महाराज की जय, यही बोलते हैं ना। तो प्रारंभ काल में हम गणेश जी की पूजा करते हैं और क्या खाते हैं, मिश्र, और सबको बंधुत्व की भावना से देखते हैं, आ जाओ आ जाओ बंधुओं, मिश्री खाओ और गणपति जी की जय करो। मिश्री मतलब प्रसाद के रूप में हम गणपति जी की, सॉरी, गणपति जी की वंदना करते हैं प्रारंभ में, जब भी कोई नया कार्य चालू करते हैं गणपति जी की पूजा करते हैं और सभी बंधु बांधवों को हम मिश्री खिलाते हैं। तो क्या, मिश्र बंधु गणपति चंद्र गुप्त, प्रारंभिक काल। नेक्स्ट देखिए, बीज वपन काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, ठीक है ना, महावीर प्रसाद द्विवेदी, बीज वपन काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, ये सारे नाम बहुत महत्वपूर्ण हैं, ध्यान रखिएगा। बीज वपन काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, ugcnet के अंतर्गत मिलान में ये पूछे जाते हैं, ठीक है। वीर गाथात्मक काल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, वीर गाथात्मक काल रामचंद्र, अब राम जी कैसे थे, वीर थे, तो वीर का, वीर गाथात्मक काल रामचंद्र शुक्ल। बीज वपन काल महावीर प्रसाद, अच्छा इसकी ट्रिक नहीं बताई, हम्म, देखिए महावीर जी ने क्या करा? बीजारोपण। महावीर जी ने क्या करा? बीजारोपण करा। तो बीज वपन महावीर प्रसाद द्विवेदी। अब हर किसी की ट्रिक तो नहीं बना सकती ना, जितनी बन जाती है बन जाती है अपन से। ठीक है, चलिए देखिए। सिद्ध सामंत राहुल सांकृत्यायन। राहुल कैसे थे? सिद्ध थे। सिद्ध थे ना, ठीक है ना। अपन ने कहानी पढ़ी है ना, राहुल सिद्ध सामंत काल। अब वीर काल, अब इधर देखिएगा, वीर गाथात्मक काल तो रामचंद्र शुक्ल ने, लेकिन विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने वीर काल कहा है। संपूर्ण विश्व के नाथ कौन होते हैं? वीर होते हैं। तो वीर ही तो विश्व के नाथ बनेंगे, ठीक है ना। तो वीर काल विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। नेक्स्ट है संधि काल और चारण काल, डॉक्टर राम कुमार वर्मा। संधि काल और चारण काल डॉक्टर राम कुमार वर्मा। संधि काल और चारण काल किनका है? डॉक्टर राम कुमार वर्मा। चरण स्पर्श राम जी को, किनका? चरण स्पर्श राम जी को, ठीक है ना। तो राम कुमार संधि काल, चारण काल राम कुमार वर्मा। आदि काल ये प्रत्येक हिंदी के विद्यार्थी को याद होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। जय काल रमाशंकर शुक्ल रसाल। जय काल किन्होंने कहा? रमाशंकर शुक्ल रसाल। रमा शंकर जी को हमने जयकाल कहा क्योंकि वो है महाकाल, महाकालों के काल रमाशंकर शुक्ल रसाल जयकाल। इस तरीके से ध्यान रखिए, ठीक है। ऐसे सिर्फ हम ट्रिक्स वाइज किस तरीके से इनको दिमाग में रखना है इस आधार पर पढ़ेंगे, ठीक है। आधार काल सुमन राजे मोहन अवस्थी। आधार दे दिया सुमन ने मोहन को कि चलेंगे अपन घूमने, ठीक है। आधार दिया सुमन ने मोहन को, चलेंगे अपन घूमने। सुमन राजे मोहन अवस्थी आधार काल। अपभ्रंश काल धीरेन्द्र वर्मा बच्चन सिंह। अपभ्रंश काल धीरेन्द्र वर्मा बच्चन सिंह। अब ये ध्यान यहाँ रखिए कि अगर यहाँ पर आपको बहुत, अगर आपको काल विभाजन बढ़िया याद होगा ना, तो बच्चन सिंह ने अपना पहला जो हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास है उसमें पहला काल अपभ्रंश काल में बांटा है, उन्होंने आदि काल में नहीं बांटा। तो ठीक है, तो धीरेन्द्र वर्मा और बच्चन सिंह ने अपभ्रंश काल। वासुदेव जी, जैसे ही वासुदेव जी आए उद्भव हो गया, ठीक है। संक्रमण काल राम खेलावन पांडे। तो इसमें से स्टूडेंट जो इम्पोर्टेंट है पॉइंट्स, वैसे तो आपको ये सारे ध्यान रखिएगा, लेकिन जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है चारण काल, प्रारंभिक काल, बीजवपन काल, वीर गाथात्मक काल, सिद्ध सामंत काल, फिर इसके बाद वीर काल, संधि काल, आदि काल, ठीक है। फिर इधर अपभ्रंश काल और संक्रमण काल, आधार काल। एक दो एक दो जैसे जय काल, उद्भव काल इतनी बार नहीं आए एग्जाम में, लेकिन आप बाकी सबको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखें हिंदी के प्रथम कवि प्रसोता। बताने वाले कौन थे हिंदी के प्रथम कवि? जैसे पुष्य दंत या पुंड, ये किसने कहा है? शिव सिंह सेंगर को। सुनिए सुनिए सुनिए, मेरी ट्रिक सुनिए। देखिए शिव जी को हम क्या चढ़ाते हैं? पुष्प चढ़ाते हैं ना, चढ़ाते हैं, ठीक है ना, अर्पित करते हैं पुष्प। तो पुष्यदंत पुंड शिव सिंह सेंगर। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए, अब मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि हिंदी का प्रथम कवि किसने किसको कहा है? तो शिव सिंह सेंगर ने पुष्यदंत या पुंड को कहा है। आगे हम इनके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे स्टूडेंट्स और, ठीक है। अभी जो ये कोटेशन मुख्य हैं, डायरेक्ट प्रश्न यहाँ से आते हैं। हिंदी का प्रथम कवि पुष्यदंत पुंड, जिसको किसने कहा है, किन्होंने नाम दिया है? शिव सिंह सेंगर ने कहा है कि हिंदी के प्रथम कवि पुष्यदंत या पुंड है। तो शिव जी के समक्ष हम अभी शिवरात्रि आने ही वाली है, तो बच्चों पुष्प आप अर्पित करेंगे ही सही, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट देखिए, शालीभद्र सूरी गणपति चंद्र, शाली भद्र सूरी गणपति चंद्र, स्वयंभू रामकुमार वर्मा, सरहपा राहुल सांकृत्यायन, अब्दुल रहमान हजारी प्रसाद द्विवेदी, और कौन है आगे देखिए, विद्यापति डॉक्टर बच्चन सिंह, विद्यापति डॉक्टर बच्चन सिंह, मुंज चंद्रधर शर्मा गुलेरी। एक बार फिर स्टूडेंट रिपीट कर रही हूँ मैं, देखिए पुष्यदंत पुंड शिव सिंह सेंगर, ठीक है। फिर नेक्स्ट शालीभद्र सूरी, गणपति चंद्रगुप्त, स्वयंभू डॉक्टर रामकुमार वर्मा, सरहपा राहुल सांकृत्यायन, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अब्दुल रहमान, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने किसको कहा है? अब्दुल रहमान, विद्यापति डॉक्टर बच्चन सिंह, मुंज चंद्रधर शर्मा गुलेरी। स्टूडेंट्स कल जो हम क्लास में कवर करेंगे आज बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, कल हम पढ़ेंगे ये धार्मिक साहित्य की रचनाएं, ठीक है। कोशिश करूंगी आपको एक रात को भी हिंदी साहित्य की संबंधित क्लास दूं, मतलब कल नहीं आ पाई क्लास, इसके लिए मुझे खेद है, ठीक है। तो मैं डेली चाहती हूँ आपको हिंदी साहित्य से रिलेटेड दो क्लासेस दूं। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। इससे मुझे बहुत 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 ज़्यादा भी प्रेरणा मिलती है, मोटिवेशन मिलता है कि आपको ये चीज़ समझ में आ रही है, जो मैं पढ़ा रही हूँ वो प्रत्येक विद्यार्थी तक समझ में आ रहा है, ठीक है। तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नाइट में भी आपको 9-10 बजे के बीच में भी मैं एक और क्लासेस हिंदी साहित्य से संबंधित अपलोड कर दूंगी। और काव्य शास्त्र निशा अग्रवाल जी की बुक को भी मैंने पढ़ा रही हूँ, उसमें मेरी 11 क्लासेस आ गई हैं, आप वो भी देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें आपको काव्य शास्त्र संबंधित कॉन्सेप्ट काफ़ी क्लियर होएंगे। आगे तो मैं इसके काव्य शास्त्र के नोट्स ही, नोट्स खुद के बनाए हुए नोट्स को ही समझाऊंगी, पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो नमस्कार, धन्यवाद।